हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे हमारे class 12th के फिजिकल एजुकेशन बुक के unit number seven physiology and injuries in sports के सेकंड टॉपिक को, जो कि है दोस्तों हमारा effects of exercise on cardiovascular, respiratory and muscular system. Last video में दोस्तों हमने देखा था इसके फर्स्ट टॉपिक को, जो कि था दोस्तों हमारा physiological factors for determining components of physical fitness. अगर दोस्तों आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जरूर से दोस्तों आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी आपके term 2 के एग्जामिनेशन में। इस वीडियो में दोस्तों हम इसके सेकंड टॉपिक को देखेंगे, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं effects of exercise on the cardiovascular system, मतलब जो हमारा हार्ट रिलेटेड सिस्टम है उस पर एक्सरसाइज का क्या इफेक्ट पड़ता है। तो पहला है कार्डियक आउटपुट इंक्रीजेस, मतलब जो हमारा हार्ट की एक मिनट में ब्लड पंप करने की कैपेबिलिटी होती है वो इंक्रीज हो जाती है। सेकंड है हार्ट रेट इंक्रीजेस, मतलब किसी भी नॉर्मल पर्सन की हार्ट रेट होती है 72 बीट्स पर मिनट, तो एक्सरसाइज करने के बाद ये 150 बीट्स पर मिनट तक बढ़ जाती है। और थर्ड है ब्लड प्रेशर इंक्रीजेज, मतलब जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो लार्ज अमाउंट ऑफ ब्लड हमारी ब्लड वेसल्स से फ्लो करता है और इसी कारण जो ब्लड वेसल्स की वॉल्स होती है उस पर ज़्यादा प्रेशर अप्लाई होता है और इन सबसे हमारा जो बॉडी का ब्लड प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है। नेक्स्ट है effects of exercise on muscular system. तो जो हमारा मस्कुलर सिस्टम है उस पर एक्सरसाइज का क्या इफेक्ट पड़ता है। तो फर्स्ट है size and shape of the muscles changes. तो जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे मसल्स का साइज और शेप चेंज हो जाता है और ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो जो हमारे मसल्स के अंदर सेल्स होते हैं वो इनलार्ज हो जाते हैं और इसी कारण हमारी मसल्स का शेप और साइज दोनों बढ़ जाते हैं। सेकंड है करेक्ट बॉडी पोस्चर, मतलब जब हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो, तो हमारा बॉडी पोस्चर भी इंप्रूव हो जाता है और जितनी भी हमारी पोस्चरल डिफॉर्मिटीज होती है वो सब भी रिमूव हो जाती है। थर्ड है फूड स्टोरेज इंक्रीजेज, मतलब जो हमारी बॉडी की फूड स्टोर करने की कैपेसिटी होती है वो भी एक्सरसाइज करने के बाद इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट है effects of exercise on the respiratory system. तो फर्स्ट है decrease in rate of respiration. तो जब कोई भी बिगनर एक्सरसाइज करता है तब तो उसकी रेट ऑफ रेस्पिरेशन इंक्रीज हो जाती है, लेकिन जैसे जैसे वो रेगुलर एक्सरसाइज करता है उसकी जो रेट ऑफ रेस्पिरेशन है वो भी डिक्रीज हो जाती है और वो बिगनर वाले लेवल से बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। सेकेंड है स्ट्रॉन्ग will power, मतलब अगर कोई भी पर्सन रेगुलर एक्सरसाइज करता है तो उसकी will power भी इंक्रीज हो जाती है क्योंकि बहुत सारी ऐसी एक्सरसाइजेज होती है जो कि ब्रीथ से कंट्रोल होती है, जैसे कि प्राणायाम। अगला पॉइंट है unused alveoli become active. Alveoli हमारे लंग्स में होते हैं और ये गैसेस के एक्सचेंज करने के काम में आते हैं। तो जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी बॉडी को या फिर हमारे लंग्स को बहुत सारे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है और इसी कारण सभी एल्वेलाइज एक्टिव हो जाते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे sports injuries, classification, causes and preventive measures.
तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया हमारे class 12 के physical education बुक के unit number 7 physiology and injuries in sports के सेकंड टॉपिक को, जो कि था दोस्तों हमारा effects of exercise on cardiovascular, respiratory and muscular system. तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, हमारा यूजर नेम है the Physical Explainer, जहां पर दोस्तों आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं हमसे फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड। तो तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.